वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।
आज हम करेंगे जमा के यानी कि ऐड के सवाल यानी कि Sums, और कौन से वाले, कैरी वाले। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहली वीडियो में हमने अपने सिंपल्स करे थे, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं यदि आप सिंपल करना चाहते हैं। तो चलिए, ये हमारी तीसरी वीडियो है ऐड की। चलिए स्टार्ट करते हैं। फिफ्टी सिक्स प्लस सिक्सटी सेवन, तो हमने फिफ्टी सिक्स में सिक्सटी सेवन को ऐड करना है यानी कि जमा करना है, प्लस करना है। तो इसको हम ऐड प्लस जमा यानी कि जो मर्जी बोल सकते हैं। तो 56 में 67 करने के लिए हमने क्या किया, 56 के नीचे 67 लिख दिया। ये, ये देखिए, ये लिख दिया और यहाँ पर ये ऐड का निशान लगा दिया, ये, ये इस तरीके से। अभी तक तो हमें आ ही गया होगा कि हमने अपने माइंड में रखकर इसको कैसे काउंट करना है। इससे पहले हम फिंगर्स पे कर रहे थे, हैं, लिख कर कर रहे थे, कैसे भी कर रहे थे, लेकिन अब हमने माइंड में ही रखना है। यदि हमें फिर भी माइंड में ना आ पा रहा हो तो हम फिंगर्स पे या फिर काउंटिंग के जरिए भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब हमारा ये है सिक्स और सेवन यानी कि छः और सात। तो सिक्स और सेवन को जब हम माइंड में रख के काउंट करेंगे तो रखिए माइंड में सिक्स, यस बोलिए, हाँ जी, तो कितना आया हमारा, थर्टीन। वेरी गुड। तो ये हमारा सिक्स एंड सेवन जब हमने काउंट किया हमारा यहाँ पर कितना आ गया, थर्टीन। अब हमने इस थर्टीन को क्या करना है, हमने इसमें से जो राइट होता है हमारा राइट हैंड, हमने Sums चाहे शुरू करना है चाहे यहाँ से उठाना है, हमें राइट को ही उठाना है यहाँ से भी। तो राइट को उठाने के लिए हमने क्या किया, ये थ्री है हमारा राइट पे, तो राइट पे हमारा कितना है थ्री, तो ये थ्री हमने उठा के इसको दे दिया, बस इन्हें दे दिया थ्री। और जो ये वन है ना, इसके ऊपर हमने ऐसे राउंड लगा दिया कि भाई ये वाला वन जो है ना हमने किसको देना है, ये इसको, अगली वाली डिजिट को, जो ये हमारी नेक्स्ट डिजिट है उसको दे दिया उठा के हमने ये वाला वन, क्योंकि हम यहाँ थर्टीन नहीं लिख सकते थे। यदि हम थर्टीन लिख देते तो हमारा सम रॉन्ग हो जाता, हमारा सवाल गलत हो जाता। तो हमने ये जो वन था इसको कैरी कर दिया, तो ये था हमारा कैरी Sums, यानी कि हमने इसको दे दिया ये।
तो अब ये कितनी होगी? फाइव सिक्स वन। अब ये थ्री लाइंस बन गई, टू नहीं, जैसे ये टू थी, ये भी टू थी, लेकिन जब इसने अपना वन थर्टीन ने इसको दे दिया तो ये एक दो तीन, तीन लाइनें बन गई। तो वन भी इसमें है अब, क्योंकि वन इसने ले लिया इससे, जब इससे ले लिया तो इसी का बन गया अब ये। तो अब ये हमारा कितना है, ये वन फाइव सिक्स। तो हमने ये तीनों को काउंट करना है। तो one plus five six and six plus six six, कितने हुए? ट्वेल्व। तो ये जब हमने ये सारे के सारे काउंट करे, यदि हम फिंगर्स पे या गिनती लिख के भी काउंट करते हैं तब भी हमारे इतने ही आएंगे। तो ये हमारे तो टोटल कितने आ गए? ट्वेल्व। ये ट्वेल्व। अब हमारे पास ये ट्वेल्व का वन किस कोई है ही नहीं जिसको हम वन दें, ट्वेल्व किसी को दे ही नहीं सकता क्योंकि उसके पास कोई है ही नहीं आगे देने के लिए। यदि कोई होता तो वो उसे दे देता, अब जब कोई है ही नहीं तो उसने अपने पास ही रख लिया। ट्वेल्व का ट्वेल्व उसने अपने पास ही रख लिया। तो ये कितना बन गया? वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री। जब ये सारा टोटल हो गया वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री बन गया ये। तो इस तरीके से हम नेक्स्ट सम भी करेंगे। चलिए ये तो था हमारा पहला सम, अब हम दूसरा सम करेंगे। चलिए देखिए, अब ये हमारे पास क्या है, seventy four plus fifty eight. अब हमने उसी तरीके से सेवेंटी फोर के नीचे फिफ्टी एट लिख देना है और उसको फिर ऐड करना है। तो चलिए ये हमारा फिफ्टी एट इसके नीचे चला गया, ये ये। तो ये देखिए हमारा ये जो फिफ्टी एट है इसके नीचे चला गया, ये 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 इसके नीचे हमने लिख दिया। अब इसको ऐड करना है उसी तरीके से, तो फोर प्लस एट यानी कि चार प्लस जमा आठ। तो ये हमारा हमने अपने माइंड में ही प्लस करना है अब, क्योंकि हम बहुत देर से सीख चुके हैं इसको। तो जब हम इनको करेंगे four plus eight, yes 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 yes, कितना हो गया? ट्वेल्व। ये हमारा ट्वेल्व बन गया जब हमने ऐड किया। तो हमने क्या सीखा था, हमने ये राइट वाला जो है उठा के किसको दे देना है, इनको दे देना है।
और ये जो वन हमने सीखा था किसको देना था? नेक्स्ट वाले को। ये यही सीखा ना हमने कि हमने इसको दे देना है। जब हम इसको दे देते हैं, जब Double digit होती है, यदि डबल ना हो तो हमें किस कुछ देना ही नहीं है उसको, यदि ना होती डबल तो देना ही ना पड़ता। अब डबल थी तो हमें वन देना पड़ गया, अब वन देना पड़ गया तो ये कितनी लाइनें बन गई? एक, दो, तीन, तीन लाइनें बन गई। तो अब हम काउंट करेंगे वन सेवन फाइव, तो करिए काउंट वन सेवन फाइव, करिए मेरे साथ one seven eight and eight five thirteen, कितना हुआ? थर्टीन। अब वही मेथड कि उसके पास किसी को देने के लिए कुछ है ही नहीं, है ही नहीं, तो ये थर्टीन सारा का सारा कहाँ पर आ गया? ये यहाँ पर। तो ये टोटल हमारा क्या बन गया? One hundred thirty two, one hundred thirty two, ये हमारा इसका आंसर आ गया। तो चलिए मैं आपको कुछ Sums इसके लिए देती हूँ प्रैक्टिस के लिए, यही वाले, तो आपने इनकी प्रैक्टिस भी करनी है। Seventy three plus forty seven, ninety five plus twenty seven, sixty three plus thirty eight, twenty five plus forty nine. ये हमारे प्रैक्टिस Sums हैं जो हम अपने आप करेंगे। जिन्होंने अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर लें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें।